पूर्णिया में हवाई अड्डा बन गया, लगभग लगभग बारह जिलों के लोगों को बागडोगरा या पटना नहीं जाना पड़ेगा।
ये वीडियो सुना आपने, ये AMMITSHAH का वीडियो है जो कह रहे हैं कि पूर्णिया में हवाई अड्डा बन गया है, बिहार के पूर्णिया में। ये सबसे बड़ा सफेद झूठ उनका पकड़ा गया, लेकिन झूठ एक और पकड़ा गया है चित्रा त्रिपाठी का, जो AAJTAK की एंकर है। लंदन के पार्लियामेंट के कैंटीन में भाषण देकर वो कहती हैं कि मैं संसद में भाषण दी हूं। मतलब हद है झूठ की। और एक कुर्सियों की तस्वीर सामने आई है हिमाचल से, प्रधानमंत्री की रैली में कुर्सियां खाली थी। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं national dastak. वो तमाम बड़ी खबरें जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है मैं आपके लिए लेकर आता हूं, और ये वो खबरें हैं जो इस देश की टीवी और अखबार आपसे छुपाता है, क्योंकि अगर ये खबरें टीवी अखबार पर चलने लगे तो इस देश के हुक्मरान की औकात तय हो जाएगी और जनता का काम होने लगेगा। लेकिन टीवी अखबार ये दिखाता नहीं है क्योंकि उसको सरकार को नाराज करने की हैसियत नहीं है, चापलूसी है, सरकार से सेटिंग है और सुविधाओं के लिए, अपने फायदे के लिए, और अंत में उनका जातीय कनेक्शन है, धार्मिक कनेक्शन है। लेकिन national dastak वो तमाम खबरें आपके लिए लाता है जो आपको देखना चाहिए। ये वीडियो सुनिए।
आपको सस्पेंड कर रहे हैं हम, चलो इतने दिन में बनाए नहीं, ये कोई तरीका होता है? करो नाम नोट इनका।
सरेआम मुख्यमंत्री एक अधिकारी को किस तरह से मंच पर जलील कर रहे हैं। एक तरीका होता है, आप जांच बैठाइए, लेकिन इस तरह से सरेआम ह्यूमिलिएट करना सही है क्या? बिहार में एक अधिकारी ने लाठीचार्ज किया, तेजस्वी यादव ने आदेश दिया, जांच हुई, उसके बाद उनको सस्पेंड किया गया। लेकिन शिवराज सिंह चौहान देखिए किस तल्ख अंदाज में इस अधिकारी को सस्पेंड कर रहे हैं। खैर, आपकी मर्जी है। और ये वीडियो सुन लीजिए।
पूर्णिया में हवाई अड्डा बन गया, लगभग लगभग बारह जिलों के लोगों को बागडोगरा या पटना नहीं जाना पड़ेगा।
ये AMMITSHAH का वीडियो है, कह रहे हैं कि पूर्णिया में हवाई अड्डा बन गया है। इससे ज्यादा बड़ा झूठा तो जेपी नड्डा निकले। उन्होंने चेन्नई में कह दिया कि मदुरई में एम्स का पंचानवे परसेंट काम पूरा हो गया है। CONGRESS के एक सांसद पहुंच गए, तस्वीरें देखिए, और खाली जमीन है। यूपी का भी एक शिलापट दिख रहा है। AMMITSHAH ने बहुत पहले अनाउंसमेंट किया था, उसका कुछ हुआ नहीं। ये कुर्सियां खाली की तस्वीरें देखिए। प्रधानमंत्री की मंडी में रैली थी, आदमी ही नहीं था। लोग सवाल कर रहे हैं कि आखिर चुनाव जीत कैसे जाते हैं जब ये जनता आती ही नहीं है। तो तो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वीडियो इसी तरह से वायरल हो रहा है। ललन सिंह ने कहा है कि AMMITSHAH बहुत बड़े जुमलेबाज हैं। लालू यादव ने तो इनको कहा कि पगला गए हैं। और ये वीडियो देखिए, ये गुजरात का वीडियो है। गुजरात में BJP वालों ने, BJP वालों को गांव वालों ने भगा दिया। ये कोई टीवी अखबार आपको नहीं दिखाएगा। सोचिए गुजरात में क्या स्थिति है। गुजरात से एक और वीडियो आया है, लोगों ने कलेक्ट्रेट में गायों को छोड़ दिया। गौशाला के नाम पर लाखों करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। सोचिए, जिस देश में आपके बच्चे को अस्पताल नहीं मिल रहा है, डॉक्टर नहीं मिल रहा है, वहां गायों को बचाने के नाम पर अरबों खरबों का खेल होता है, जैसे गंगा की सफाई पर हुआ कुछ नहीं। सोचिए, किसानों की गाय लंपी वायरस से मर रही है, कोई इलाज नहीं, कोई बात नहीं, जबकि गाय माता वोट देती है। इतना ही नहीं, यूपी में एक कानून पास हो गया है कि भैया बाड़ा नहीं लगा सकते हैं, गाय चढ़ जाएगी आपका खेत। तो जो लोग गाय पालते ही नहीं हैं वो गाय के नाम पर राजनीति करते हैं। तो BJP के कार्यकर्ताओं को मार के भगाया गया, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। और सोनाली फोगाट की हत्या में एक नया खुलासा हुआ है। उनके परिवार वालों का कहना है कि BJP नेता कुलदीप बिश्नोई इसके लिए जिम्मेदार हैं। और यूके के पार्लियामेंट कैंटीन में चलती है क्या? और इस पार्लियामेंट में ओपन माइक भी होता है, कमाल है जी। राजेश निगम ने खुलासा किया। सबसे पहले दिलीप मंडल ने कहा था कि पार्लियामेंट में दो हाउस हैं, जैसे दिल्ली के संसद में दो हाउस हैं। ग्यारह सौ लंदन के पार्लियामेंट में कैंट, कैम, कैम, कमरे हैं। ये कैंटीन है पार्लियामेंट का। मैं भी रोज जाता हूं संसद में उनके कैंटीन में खाना खाने, जो मेरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट दोस्त हैं। तो मैं कल वहीं से स्पीच दे के कहूंगा कि मैंने संसद को संबोधित किया है। जो पत्रकार इतना आत्ममुग्ध हो, इतना झूठ बोलता हो सरेआम, उससे आप उम्मीद कर सकते हैं खबरों की। वो तो इस देश का S C S T OBC minority है जो इनको सर आंखों पर चढ़ाए हुए है। और ये देखिए, भारत जोड़ो यात्रा की तस्वीरें लगातार आ रही है। राहुल गांधी के का पुनर्जीवन मिल गया है, CONGRESS को पुनर्जीवन मिल गया है और लगता है कि CONGRESS एक बार फिर से वापसी करेगी, कम से कम दक्षिण भारत में। और अंग्रेजी में ब्लूमबर्ग ने एक लेख लिखा है कैसे Adani को जानबूझकर नंबर वन पोजीशन पर पहुंचाया गया है, नंबर टू पर, नंबर थ्री पर, पूरे देश की संपत्ति उनको दी जा रही है। और सोचिए, इलाहाबाद में छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, ये कैंडल मार्च देखिए, सरेआम प्रदर्शन कर रहे हैं। 400% फी बढ़ोतरी हुई है। AKHILESHYADAV ने पैदल मार्च किया, लेकिन कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा क्योंकि वो आपके बच्चों का दुश्मन है, वो पढ़ाई लिखाई नहीं चाहता है। तो इसको समझिए और सोचिए। ये है, मैं बार बार ब्रजेश पाठक जी का फैन हूं, कायल हूं, कम से कम वो हॉस्पिटल देखते तो हैं। ये संत कबीर नगर का है जहां ब्रजेश पाठक के सामने मरीज जो है जमीन पर लेटे हुए हैं। शुक्रिया ब्रजेश पाठक जी, कम से कम कोई मंत्री सड़कों पर निकले तो काम तो हो कुछ, इसके लिए ब्रजेश पाठक की तारीफ करनी होगी। पंकज धुबरैया एकदम कास्टिस्ट आदमी है, भीम आर्मी वालों ने इसको करारा जवाब दिया है। ये वही लोग हैं जो हाथरस में गैंग रेप पीड़ित के पक्ष में पंचायत कर रहे थे, गैंग रेप आरोपी के पक्ष में पंचायत कर रहे थे। सोचिए, बिल्किस बानो के हत्यारों को, रेपिस्टों को छोड़ दिया गया और उत्तराखंड में बिना जांच के, बिना दोषी साबित किए हुए, चूंकि वो दलित फैमिली से है आरोपी दोनों, तो उसके घर ढा दिए गए, बुलडोजर चल रहा है, उसकी मार पिटाई हुई है। वैसे अगर एक साबित हो जाता है तो यह अपराध माफी के लायक नहीं है, फांसी पर होनी चाहिए अगर ये आरोपी दोषी सिद्ध होते हैं तो। लेकिन सोचिए, एक तरफ दोषी सिद्ध होने वाले को माला पहनाया जाता है क्योंकि वो ब्राह्मण है जाति से, उसके BJP के एक विधायक ने कहा था, और दूसरी तरफ अगर कोई एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी पर आरोप भी लग जाए तो उसकी हत्या कर दी जाती है। और अब करे गांव में सभा, गुजरात के गांव में हो रही BJP की बैठक के दौरान गुजरात के लोगों को किस तरह से भगाया गया है। और ये तस्वीर देखिए, कलेक्ट्रेट में गौ वंश विद्रोह, गुजरात सरकार ने गाय के लिए 500 करोड़ रुपए की सहायता दी थी और एनआईए ने पीएफआई को गिरफ्तार किया है। एनआईए ने पीएफआई नेताओं को गिरफ्तार किया है, उन पर आरोप है कि वो इस्लामिक राष्ट्र चाहते हैं। सोचिए, जो दिन भर हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र करते हैं उनकी गिरफ्तारी कब होगी? जो संविधान को जलाते हैं उनको सजा कब होगी? ये पीएफआई। और ये है देखिए विनोद आर्या, जो इसके पिता जिसको बर्खास्त किया गया है, ये संघी निकले, संघ में रहोगे तो यही होगा। याद है ना क्या हुआ था बंगारू लक्ष्मण के साथ। अब महंगाई से लोग परेशान हैं और अगर इसे रोका नहीं गया तो सड़कों पर जन सैलाब आ जाएगा, आईएमएफ चीफ ने कहा है। तो ये सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल खबर है। और जिस प्रकार modi जी ने ताली बजवाकर कोरोना भगाया था, आज वैसे ही मध्य प्रदेश में बेरोजगार युवाओं ने थाली बजाकर जॉब मांगा। ये तस्वीरें कोई और नहीं दिखाएगा। गुजरात में दूध लोग सड़कों पर बहा रहे हैं, सोचिए कीमत नहीं मिल रही है, प्याज लहसुन दूध किसानों के हाथ में कुछ नहीं आ रहा है और सरकार सब कुछ सह रही है। और AMMITSHAH की रैली के लिए भाजपा अध्यक्ष बिहार सरकार के अधिकारियों से वसूली करता है। एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें बिहार के छुटभैया नेता अधिकारियों से पैसा मांग रहे हैं। छात्र एकता जिंदाबाद फीस बढ़ोतरी को लेकर है और मामा ऑन फायर। तो ये तमाम सोशल मीडिया पर खबरें। और ब्रिटेन जाकर मुगलों के दौर की अर्थव्यवस्था की तारीफ कराई टीवी एंकर, वैसे यूके की मुख्य संसद नहीं है। और यह वो गजब ही हो गया, एम्स की बिल्डिंग चोरी हो गई। BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पिछले दिनों बताया कि मदुरई में तो AMMITSHAH की झूठ पकड़ी जा रही है, जेपी नड्डा की झूठ पकड़ी जा रही है, चित्रा त्रिपाठी की झूठ पकड़ी जा रही है। ये लोग सरेआम कैमरे पर झूठ बोलते हैं। और यह सत्ता के नशे में सोचिए, चूर भाजपाइयों ने आजमगढ़ में भाजपा के पदाधिकारियों ने अधिकारियों की मार पिटाई कर दी। ये टीवी अखबार आपको नहीं दिखाएगा। और मुबारक हो सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस के बेटे को यूपी ने अपना वकील बना दिया है और वो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई करेंगे। पिताजी किसके पक्ष में फैसला देंगे? यही जस्टिस यू यू ललित जो हैं वो सुनवाई कर रहे हैं किस पर, किस मामले पर? इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के रिजर्वेशन पर। इन्होंने ही एससी एसटी एक्ट पर फैसला दिया था और बिल्किस बानो के दोषियों की रिहाई को गुजरात सरकार ने सही बताया है। और 7 सितंबर को विक्रम वाल्मीकि की हत्या होती है, उनका अंतिम संस्कार नहीं किया जा रहा है, उल्टे उनके न्याय मांगने वालों को ही हरियाणा में गिरफ्तारी हो रही है। तो सोचिए, इसको लेकर भीम आर्मी ने ट्वीट किया है और ये है वो तस्वीर। सुप्रीम कोर्ट में इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की जानकारी है और इनको वकील बना दिया गया है। देखते हैं क्या होता है। और एसटी आरक्षण पर नरेंद्र modi सरकार द्वारा अब तक का सबसे बड़ा हमला किया जा रहा है। तमाम हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, पहाड़ी भाषी राज्यों में, पहाड़ी राज्यों में किस तरह से लगातार जानबूझकर ओबीसी को एससी, एससी को एसटी बनाया जा रहा है। घालमेल क्या है, 2024 से पहले ये सब कुछ गड़बड़ कर देंगे और कानूनन रूप से ये कुछ भी नहीं करेंगे। मैं इसलिए कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है और इन लोगों से सावधान रहे। और अंत में जाते जाते ये तस्वीर जो सोशल मीडिया पर वायरल है, रोजर फेडरर जब रिटायर हो रहे हैं तो उनके सबसे ज्यादा प्रतिद्वंदी रहे राफेल, रो रहे हैं राफेल नडाल। भारत में जाति देखी जाती है इनसे। विराट कोहली को इस मामले में मैं कोई तारीफ करता हूं कि वो शानदार प्लेयर हैं। और मोहम्मद शमी के, अब भारत में तो जाति और धर्म देखकर खिलाड़ी साथ देते हैं। मुसलमान है तो हार गया तो गड़बड़ कर दिया, देशद्रोही है। दलित पिछड़ा आदिवासी तो खेल में है ही नहीं। शुक्रिया रोजर फेडरर और राफेल नडाल। और विराट कोहली ने कम से कम इस स्पिरिट को दिखाया है। बाकी लोग को तो जानते हैं कि विनोद कांबली के साथ सचिन तेंदुलकर ने क्या किया। तो सोशल मीडिया पर ये सारी बड़ी खबरें थी जो आज वायरल थी। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।